कुछ अलग है इस मंदर की आसियत सुमवार नहीं बलकि बुद्वार को होती है शिवलिंग की पूजा अक्सर ऐसा देखा गया है कि हर दिन के अनुसार हर दीवी देवता की पूजा की जाती है वहीं सुमवार के भगवान शिव के पूजन का विधान शास्त्रों में बताया गया है कहते हैं कि जो लोग हर दिन भगवान को जल नहीं चड़ा पाते वे केवल सुमवार के दिन ही शिव जी का पूजन कर ले तो उनकी सारी मनों कामना पूरी हो जाती है वहीं सुमवार के दिन ही लोगों की खासी भीड शिवालेओं में देखने को मिलती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने डा रही है जहां सुमवार को नहीं बल्कि भूले बाबा की पूरा बुद्वार के दिन होती है उत्तरप्रदेश की राजदानी लखनव जहां बहुत से शिव मंदिर स्थापित है लेकिन एक ऐसा भी शिव मंदिर है जहां शिव जी आराधनब बुद्वार के दिन होती है इस शिव मंदिर की विशेषता ही अलग है और इसके साथ ही इसकी खास बात ये भी है कि यहां शिव जी की पूजा का दिन सुमवार नहीं बल्कि बुद्वार का होता है और इसे बुद्धेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है ये मंदिर लखनव के मुहान रोट पर स्थित है इसकी आसियत ये भी है कि इसे भगवान राम के छोटे भाई लक्षमण ने कित ही यानी कि यह मंदिर त्रेताय यूब में निर्मित है और आने कथाओं के अनुसार भगवान राम के आदेश पर लक्षमन माता सीता को वन से छोड़ने जा रहे थे तब उन्हें माता सीता की सुरक्षा को लेकर चिंता होने लगी कहा जाता है कि लक्षमन ने इस स्थान पर भगवान शिव पध्यान किया उसके बाद भगवान भूलेनाथ प्रकट होकर लक्षमन को दर्शन दिये और माता सीता के विराट स्वरूब का दर्शन कराया बताया जाता है कि जिस दिन भगवान शिव ने लक्षमन को दर्शन दिये थे और उस दिन भुदवार था यही कारण है कि यहां स्थापित शिवलिंग को बुधेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है और तब से इनकी पूरा भुद्वार के दिन ही यहां की जाने लगी है सीता कुंड मान्यता है कि जब लक्षमन भगवान शिव की साधना कर रहे थे तब माता सीता यहां पर स्थित कुंड में हाथ पेर धोकर कुछ समय आराम किया था तब से इस कुंड का नाम सीता कुंड पढ़ गया यहां आने वाले शिव भक्त पहले बुद्धेश्वर महादेव का दर्शन करते हैं फिर सीता कुंड का भी पूजन करते हैं